दोस्तों जब आप लोग अपने laptop में अपने camera को open करते हैं तो आपको यहां पर कुछ protective gear रब्स होती है तो दोस्तों इस वीडियो में आपको सीखने वाले कि कैसे आप लोग स्टाइब की रब्सक्राइब को solve करेंगे तो चले दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं तो यहाँ पर device manager के उपर click करना है उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ second तर वेट करना है उसके बाद आपको यहाँ पर उप्सन देखने को मिल जाएगा जैसे आप लोग यहाँ पर नीचे जाएंगे यहाँ आपको यहाँ पर एक्षान के उपर किलिख करना है उसके बाद अप्ड़ पर किलिख करने के बाद आपको यहाँ पर क्रिख करना है रेट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपडेट ड्राइवर के ओपर क्लिक कर देना है उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस हो जाएगा इसके बाद आपको यहां पर जो सबसे पहला option है search automatically for updated driver software तो आपको यहां पर इसके पर click कर देना है तो जैसे हम लोग यहां पर इसके पर click करेंगे उसके बाद जो यहां पर आपका driver वो update हो जाएगा इसके बाद आपको यहां पर इसको close कर देना है उसके बाद आपको अपने laptop में F8 को प्रेस करना है तो जैसे आप यहां पे F8 को प्रेस करेंगे तो दोसुँ आप यहां पिर देख सकते हैं जो मेरे केस में यहां पे problem वोज गिए तो दोस्तो इस तरह से आप लोग बहुत इजी तरीके से आप लोग अपनी लैपटाप के कैमरे को fix कर सकते हैं तो दोस्तों कर वीडियो चीले को लाइक करें चैनल को सस्काइब करें थैंक्यों पर वाचिन